हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। और ठंड है इसलिए मेरे हाथ भी इस जैकेट के पॉकेट में, जो कि काफ़ी गर्म है। <laughs> बात करते हैं Fighter की, क्या उसके अंदर कोई गर्मी आ रही है कि नहीं आ रही है, उसको कौन सी इस तरीके की जैकेट की ज़रूरत है। तो पहली जैकेट तो ये मिल गई। आज सुबह से भी ये काफ़ी हद तक वायरल हो रहा था कि Shah Rukh Khan का क्या रिस्पॉन्स था टाइगर Fighter के ट्रेलर को देखने के बाद, तो उनको तो बहुत पसंद आई। तो एक Siddharth Anand ने शेयर करा अपना पोस्ट कि Shah Rukh Khan साहब को बहुत पसंद आ रहा है इसका ट्रेलर, और साथ में ही Shah Rukh Khan का एक स्पेशल एपिसोड भी आया है जो शूट हो रहा है फॉर रोशन्स। रोशन्स करके एक और सीरीज़ आ रही है, जैसे रोमांटिक्स आई थी जो यशराज के ऊपर पूरी बेस थी, वैसे ही रोशन्स भी कुछ शूट हो रहा है जिसके अंदर एक एपिसोड जो होगा, एक एलिमेंट जो होगा, if not the episode, जो Shah Rukh Khan रोशन्स के बारे में बात करेंगे। और स्टार्टिंग में जब उनका करियर शुरू हो रहा था तो काफ़ी सारी करण अर्जुन, कोयला वोयला टाइप की काफ़ी सारी मूवीज़ हैं जो इकट्ठे करी हैं इन्होंने रोशन ख़ानदान के साथ। बाकी बात करते हैं कि Fighter कब होने क्या वाला है। देखो, Fighter क्या तीन दिन पहले जो स्टेटस था वो था कि भाई 2.5 करोड़ करा था इसने लगभग लगभग, और उम्मीदें जाग गई थी कि भाई ये तो सीधा अब लंबे रेस का घोड़ा है, 50-60 करोड़ रुपए कुछ ऐसा कर देगा। फिर कल था 3.5 करोड़ रुपए के आसपास, सुबह 4.5 करोड़ रुपए के आसपास था जो मैंने आपको बताया था। अब जिस तरीके से ये एंड हो रहा है लेट नाइट तक, वो क्या डिजिट होगा और उस डिजिट में क्या इन्फ्रेंस निकाल सकते हैं, क्या हम डेटा को गलत रीड कर रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि शायद इसके नंबर इतने इंस्पिरेशनल है नहीं, बट उसके अंदर इंस्पिरेशन है, तो ये ध्यान से सुनना। 5.1 करोड़ रुपीज़ इसका लगभग लगभग लेट नाइट तक, सुबह मॉर्निंग तक टच करेगा, जिसमें करीबन 1.5 लाख टिकटें बिक चुकी होंगी और करीबन सवा दस हज़ार शोज़ जो हैं इसको अलॉट हो चुके होंगे। काफ़ी अच्छी खासी ये रिलीज़ होगी क्योंकि हिंदी सेगमेंट में और कोई मूवी थी नहीं, काफ़ी टाइम बाद ये रिलीज़ हो रही है, तो वो एक पॉइंट है। दूसरा, अब Shah Rukh Khan साहब ने तारीफ़ कर दी। तीसरा ये भी है कि इसके अंदर Hrithik Roshan खूब है, और चौथा ये भी है कि जिसने पहले हज़ार करोड़ की मूवी दी है वही इसको डायरेक्ट कर रहा है, Siddharth Anand. अब देखो इसका बाइफर्केशन समझते हैं 5.1 का, जो लगभग लगभग टू डी वर्जन है उसका है 1.8 करोड़ रुपीज़, ठीक है, 215 रुपये की टिकट एवरेज मिल रही है। थ्री डी का वर्जन है 2.7 करोड़ रुपीज़ का, जिसका एवरेज टिकट प्राइस है मात्र 279 रुपीज़। इसको नोट कर लो, 279 रुपीज़, अंडर 300 आपको थ्री डी टिकट मिल रही है। I max का जो वर्जन है वो है आपका 45 लाख रुपए का कॉन्ट्रीब्यूशन, और फोर डी एक्स जो है सबसे महंगा, जो 550 आसपास की टिकट है, वो है करीबन करीबन 15 लाख की टिकट है, ठीक है। अब बात करते हैं स्पेसिफिकली टू डी और थ्री डी के प्राइस पॉइंट्स के ऊपर। अब हिंदी सेगमेंट में ही आदत पड़ चुकी है कि हम ढाई सौ पौने तीन सौ रुपये की टिकट खरीदेंगे, और अगर आपको वो वाली टिकट थ्री डी वाली वर्जन वाली मिल जाए तो आप सबसे पहले टूट पड़ेंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि कंज्यूमर का जो बिहेवियर जा रहा है वो ये जा रहा है कि ये, और इन्होंने भी जान के किया होगा कि थ्री डी वाला अगर मेरे को सस्ते में मिल रही है टिकट और दस बीस रुपये एक्स्ट्रा दे रही है, अगर मेरे को ढाई सौ रुपये खर्च करने थे और मुझे टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ की अगर थ्री डी मिल रही है तो मैं पहले वो ले लेता हूँ। जिसकी वजह से भी स्ट्रेटेजिकली जो ऑनलाइन पोर्टल वगैरह होंगे उन्होंने टू डी ओ डी वाली ज़्यादा खोली भी नहीं होंगी और टू डी ओ डी इसीलिए थ्री डी से कम है। अब जैसे ही ये क्लोजर टू द रिलीज़ जाएगी, दो दिन पहले थर्सडे को रिलीज़ होगी, अब कल से मुझे ऐसा लगता है अचानक से टू डी में बम्बार्डमेंट आएगी और ये मेरे समझ के हिसाब से टू एक्स का जंप लेगी सीधा सीधा। तो ये सिंगल डिजिट से इंक्रीज होकर डबल डिजिट के अंदर पहले आ जाएगी। तो इलेवन ट्वेल्व करोड़ रुपीज़ के आसपास इसका एडवांस होगा। अगर इतना एडवांस अगर इसका कलेक्ट हो जाता है तो आप ये कह सकते हैं कि ये मिड थर्टीज़ के अंदर डे वन कर लेगी, which will be a very respectable number considering के सारी मूवीज़ जो होती हैं वो ब्लॉकबस्टर नहीं हो सकती हैं। और अगर फिर उसके बाद अगर इसका ये मान लीजिए कि वर्ड ऑफ माउथ ठीक ठाक आता है तो फिर sky is the limit for this one, because this movie is in the skies only. <laughs> ठीक है, तो जेट्स वेट्स उड़ रहे हैं और इंडिया को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। बाकी आ, कुछ लोग इसके एक चीज़ से ज़रूर परेशान थे कि शायद जो गल्फ़ में सिर्फ यूएई को छोड़ के हर जगह पे ये बैन हो गई है। जब कभी भी इंडिया पाकिस्तान का मुद्दा आता है तो वो ऐसे बैन आपने देखा ही था, टाइगर थ्री के लिए भी इस तरीके का बैन लगा था। तो उस बैन से भी लगभग लगभग इसको ओवरसीज़ के अंदर तो नुकसान होगा, उसका इंडिया की कलेक्शन से कोई भी लिंकेज नहीं है, बट ओवरसीज़ ज़रूर नुकसान होगा। कुछ ट्रेड मैगजीन्स की अगर हम बात समझे तो कम से कम एक मिलियन डॉलर का नुकसान होगा, तो वो काफ़ी अच्छा खासा नुकसान है। बट हैविंग सेड दैट, अगर इंडिया के अंदर ही अच्छा खासा कलेक्शन कर लेते हैं तो एक मिलियन डॉलर से कुछ भी नहीं होंगे, यहाँ पर ही काफ़ी बड़ा कुछ कर जाएगी। बाकी जल्दी मिलते हैं और रिव्यूज़ और अपडेट्स से स्टे कनेक्टेड, बाय बाय।